हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं म्यूकस प्लग डिस्चार्ज के बारे में, जो कि नॉर्मली महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान होता है और ख़ास तौर से pregnancy ke 9wemhine में। हम ये भी जानेंगे कि म्यूकस प्लग डिस्चार्ज होने के कितने दिनों के बाद आपकी डिलीवरी हो सकती है और म्यूकस प्लग डिस्चार्ज का क्या काम होता है, सारी बातें जानेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और देखिए, आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब जानते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर म्यूकस प्लग क्या होता है। तो यह आपके गर्भाशय ग्रीवा या फिर आप कह सकते हैं सर्वाइकल कैनाल पर लगा हुआ एक चिपचिपा, गाढ़ा और मुलायम तरल पदार्थ होता है, जो कि दिखने में नॉर्मली बलगम होता है ना, उसकी तरह दिखता है। और ये आपके गर्भाशय ग्रीवा पे डॉट की तरह काम करता है, यानी कि आपके गर्भाशय ग्रीवा को सील कर देता है। म्यूकस प्लग सफ़ेद रंग का, जैसा कि रक्त होता है ना, ब्लड, उसके जैसा हो सकता है दिखने में, या फिर ये हल्का भूरे रंग का हो सकता है, या फिर गुलाबी रंग का भी हो सकता है। जैसे कि वाइट कलर का आपको डिस्चार्ज होगा, उसमें आपको रक्त की धारियाँ देखने को मिल सकती हैं। तो इस टाइप से आप पहचान सकते हैं कि ये म्यूकस प्लग डिस्चार्ज है। Normally mucus plug discharge discharge के रूप में बाहर आता है और यह डिलीवरी से कुछ टाइम पहले ही बाहर आता है। कुछ महिलाओं का तो 10 से 15 दिन पहले से ही बाहर आना स्टार्ट हो जाता है, थोड़ा-थोड़ा करके बाहर आता है। कुछ के साथ ऐसा होता है कि डिलीवरी से 5 से 7 दिन पहले बाहर आता है, किसी-किसी का 1 से 2 दिन पहले बाहर आता है और किसी-किसी का ना डिलीवरी वाले दिन ही बाहर आता है। तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है, इसका कोई एक तरीका नहीं है कि इसी तरीके से बाहर आएगा, किसी तरीके से भी बाहर आ सकता है। और देखिए, ये जो म्यूकस प्लग होता है ना, ये आपके बच्चे को संक्रमण से बचाने के लिए होता है। जब आपका बच्चा हेड डाउन कर लेता है और आपका बॉडी नॉर्मल डिलीवरी के लिए तैयार होने लग जाता है, तो ये जो डिस्चार्ज है अपने आप धीरे-धीरे करके बाहर आने लग जाता है या फिर एकदम से बाहर आ जाता है, क्योंकि अब आपके बच्चे को बाहर आना है तो इस वजह से आपका डॉट खुल जाता है, मतलब कि म्यूकस प्लग का डॉट खुल जाता है और वो बाहर आना स्टार्ट हो जाता है। और ये बहुत बड़ा लक्षण होता है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने वाली है, क्योंकि म्यूकस प्लग खुला है, इसका मतलब ये है कि आपका बॉडी नॉर्मल डिलीवरी के लिए तैयार हो रहा है, आपके शरीर में रिलैक्सिंग हार्मोन्स बन रहा है, आपका बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है, वो अपने सिर से दबाव बना रहा है, दबाव बनाता है तभी वो डॉट खुलता है। तो बहुत बड़ा लक्षण है कि आपकी डिलीवरी बहुत जल्दी होने वाली है। बाकी देखिए, कई बार म्यूकस प्लग डिस्चार्ज ना डिलीवरी से पहले भी हो जाता है, कई बार अपने आप ही हल्का फुल्का बाहर आ जाता है और ये अपने आप ही बन जाता है। और कई बार रिलेशन बनाने के बाद आपका हल्का फुल्का म्यूकस प्लग बाहर आ सकता है, इसमें घबराना नहीं है। लेकिन डिलीवरी से पहले बाहर आया है तो आप इन डॉक्टर से ज़रूर बात करें। इसके अलावा कुछ महिलाओं का सर्वैक्स में सील करने की क्षमता कम होती है या फिर सर्वेक्स कमज़ोर होता है तो ऐसे में भी ये बार बार बाहर आने लग जाता है। या फिर मान लीजिए कि किसी महिला की डिलीवरी समय से पहले होने वाली है तो भी म्यूकस प्लग डिस्चार्ज हो सकता है। तो ऐसे में आपको अपने डॉक्टर से बात करना चाहिए। अब जान लेते हैं कि म्यूकस प्लग कैसे निकलता है। तो नॉर्मली म्यूकस प्लग डिस्चार्ज आपके वजाइना के रास्ते यानी कि योनि के रास्ते बाहर आता है। और कई बार ऐसा भी होता है कि जब आप डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाती है ना, जो कि नॉर्मली हम 9 महीने में जाते हैं, तो डॉक्टर आपके वजाइना को फिंगर डाल के चेक करती हैं कि आपका सर्वेक्स डिलीवरी के लिए कितना तैयार हो रहा है, वो मुलायम हो रहा है या फिर नहीं, वो खुल रहा है या फिर नहीं, फैल रहा है या फिर नहीं, तो वो चेक करके बताती हैं। तो ऐसे में भी कई बार म्यूकस प्लग बाहर आने लग जाता है। तो इस तरीके से बाहर आता है। बाकी प्रेगनेंसी के 9 महीने में तो बाहर आना ही है, ठीक है। अब हम जान लेते हैं कि कैसा म्यूकस प्लग डिस्चार्ज होने पे आपको डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। देखिए, नॉर्मली म्यूकस प्लग डिस्चार्ज होने पे आपको बिल्कुल भी दर्द नहीं होता, लेकिन म्यूकस प्लग डिस्चार्ज होने पे आपको दर्द महसूस हो रहा है तो आपको ऐसे में डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इसका कलर मैंने आपको बता दिया, सफ़ेद खून लगा हुआ यानी कि लाल रंग का हो सकता है, गुलाबी रंग का हो सकता है, भूरे रंग का हो सकता है, लेकिन इसका कलर चेंज हो गया है, ब्लैक है या फिर मान लीजिए कि ग्रीन कलर का हो गया, तो ऐसे में भी आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और मान लीजिए कि म्यूकस प्लग डिस्चार्ज के साथ साथ आपको काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, तो ऐसे में भी आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इसके अलावा म्यूकस प्लग डिस्चार्ज होने के बाद आपको उसमें से स्मेल आ रही है, क्योंकि म्यूकस प्लग डिस्चार्ज से कोई भी गंदी स्मेल नहीं आती है, लेकिन आपको स्मेल आ रही है तो इसका मतलब ये है कि शायद आपको संक्रमण होने की समस्या हो गई है, तो ऐसे में भी आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि क्या म्यूकस प्लग डिस्चार्ज निकलने के बाद ही नॉर्मल डिलीवरी होती है? तो देखिए, ऐसा नहीं है। बहुत सा महिलाओं को तो पता भी नहीं चलता कि उनका म्यूकस प्लग कब बाहर निकल गया है। कई बार तो नहाते समय महिलाओं का बाहर निकल जाता है, पोटी करते समय आपका म्यूकस प्लग बाहर आ सकता है, तो कई बार आपको पता भी नहीं चलेगा कि मेरा म्यूकस प्लग बाहर निकल चुका है, लेकिन आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है। और देखो, ऐसा भी नहीं है कि लेबर में जाने से पहले यानी कि लेबर पेन शुरू होने से पहले ही आपका म्यूकस प्लग डिस्चार्ज हो जाता है। कई बार ये डिलीवरी के दौरान यानी कि प्रसव के दौरान भी बाहर आ जाता है। और कई बार ऐसा भी होता है कि महिलाओं को प्रसव पीड़ा स्टार्ट हो जाता है लेकिन उनका म्यूकस प्लग बाहर नहीं आता है, तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन म्यूकस प्लग डिस्चार्ज हो रहा है तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आपकी डिलीवरी जल्दी हो जाएगी। अगर आपका म्यूकस प्लग आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं आ रहा है तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब नॉर्मल है। बाकी आप अपने डॉक्टर के संपर्क में रहिए, डॉक्टर ने कह दिया कि नॉर्मल डिलीवरी होगी, सब कुछ ठीक है तो नॉर्मल डिलीवरी होगी। किसी महिला में डिलीवरी का कोई सा लक्षण दिखाई देता है, किसी में कोई सा लक्षण दिखाई देता है, किसी में सारे लक्षण दिखाई देते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि आपको भी म्यूकस प्लग डिस्चार्ज 10 से 15 दिन पहले हो या फिर 2 से 5 दिन पहले हो या फिर जिस दिन डिलीवरी हो उसी दिन हो, कैसे भी हो सकता है। बिना म्यूकस प्लग डिस्चार्ज के भी आपको लेबर पेन स्टार्ट हो सकता है। तो चिंता मत कीजिए, 9 महीना स्टार्ट हो गया है प्रेगनेंसी का, 36 वीक खत्म हो चुका है, 37 वीक स्टार्ट हो चुका है, तो मतलब ये है कि अब आपकी डिलीवरी कभी भी हो जाएगी।
तो अपने डॉक्टर के संपर्क में रहिए, जैसा वो कहते हैं वैसा कीजिए ताकि आगे कोई प्रॉब्लम ना आए और सब कुछ अच्छे से हो जाए। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।